नमस्कारम, मैं हूँ योगी नित्या, पिछले 15-16 वर्षों से मैं योग, आयरुवेद, और प्रकर्तिक चिकित्सा के शेत्र में कारे कर रहा हूँ, लोगों को ध्यान सिखा रहा हूँ, आर ऐसे में मैंने अनभुम किया, महसूस किया कि बात सारे लोग इस विद्ध्या से आवगजत नहीं है, कि क्या है इसकी गहराई, कैसे इसको ठीक जह से अभ्यास मे लाया जाए, जीवन मे लाया जाए, तो बिचारे सीखना तो चाओते हैं लेकिन सीख नहीं पाते हैं, इसल एकुप्रेशर और खासकर डाइटिश्यन कैसे आप घरवेट है बन जाएं अलाकि इसमें वेया उद्देश्य आपको कोई प्रफेशनल ट्रेंडिंग प्रदान करना नहीं है लेकिन आप अपना कल्यान कर सकें औरों का बना कर सकें ऐसी आपको कुछ विधियां ऐसा में ज्य उसे अपने तक सीमित रखों तो इसलिए हमने एक वीडियो की श्रंखला शुरू की है जिसमें हम आपको रोजाना योग और डाइट और एकुप्रेशर ऐसी तमान चीजों की वीडियो देंगे जो की आप लेसन वाइज डे वाइज आप चैक्टर वाइज हमारे साथ जु एक आपको फर्स्ट लेसन देते हैं तो यह लेसन होगा जो लोग डाइटिशन बना चाहते हैं और जो डाइटिशन हैं मैंनी कहता कि उनके पास कॉलिफ्केशन नहीं है उनका अपना अनभव भी होगा लेकिन मैं आपको रिशी परंपरा से ऐसे सुत्र दूंगा कि जिसको समझने के बाद आप हैरान हो जाएंगे खुश हो जाएंगे कि वा यह चीजों तो बहुत गहरी है अगर इसको समझ लिया जाए तो हम तो बहुत आसानी से उपचार कर सकते हैं बहुत सटिकता के साथ उपचार कर सकते हैं किसी को भी बता सकते हैं कि उसे क्या खाना है क्या कि कैसे समझवा जाए डाइट को तो आज हम पहला लेसन शुरू करते हैं पहले लेसन में आप अपने एक नॉट बुक लगाएजिए और हर दिन जब भी में आपको लेसन दूँ तो आप उस पर लिखिए ताकि आप घर बेटे डाइटिशन बन जाएं कुछ ही महिनों में कुछ कॉर्स में आप कुछ वीडियो में आप बहुत कुछ सीख जाएंगे तो पहले में बताना चाहूँगा कि आप किसी को भी आहार के बारे में अगर समझाने निकलेंगे सबसे पहले आपको उस पर अमल करना होगा आपको अच्छी चीजों से प्यार करना होगा यह नहीं कि आप लोगों को तो अच्छा है लिखते जाओ और खुद आप कहीं का भी गंदा मंदा कहीं से भी कुछ भी तला हुआ बासी यह वो सब ठंडा खाने लग जाओ नहीं आप भी उप योगिता को संझो कि आहार कितना जीवन में महत्या रखता है क्योंकि जो हम खाते हैं वही हम धीरे धीरे बन जाते हैं और मैं एक चीज जो गुन्यादी आज के लेसन में दिना चाहूँगा कि आप चीजों को देखना शुरू करें एक विजुलाइजेशन अपने मन में चलाएं जोवी चीज आपने देखी परमात्मा बहुत बड़ा साइंटिस्ट है उसने कोई जीज बनाई उसके बिचे बहुत बड़ा रहस्य है कोई चीज बहुत ज्यादा आपको उसको बहुत उसमें किमत है बहुत उसकी value है, बहुत उसको सरक्षा की जरूरत है, तो उसको कवर्च बहुत भागप स्टrong लगा है, जैसे नारीयल पानी, को बहुत कीम्ती चीज है ये, और इसको पीते ही ताकत आजाती है वेक्ति में और इसकी covering इतनी strong बढ़ाई भगवान ने कि आप पीएगे और उसमें बाहर की कुछ चीज नहीं अंदर जा सकती इतना उसका मोटा शेल होता है यह छोटी छोटी चीजे हैं इसको आज से ही देखना शुरूर करो मैं क्या कहना करे आजा है ओर पहले लेसनं की जो पहली बात वो यह है की जैसे बादाम की गिरी है गिर मदा डेखे में तो आख जैसी डिखती है आप यह करेगी कि यह शाय को रिंसे की बुद करके सुरूर करता हूं यह को यह प्हले दिन स्कूल में वच्क्चा आए और उसमे जाता ई यह जो पता है जो आपको दिखते हैं हैं अपनी डाइग्राम में देखते हैं जो डिकल के किताबे हैं उसमें आपको दिख जाएगी तो इसी तरह यह अख्रोड दिमाग के लिए काम आता है पपीता बहुत बढ़ा होता है गोड होता है और हमारा पेट भी अंदर से बढ़ा और पूर होता है यह पपीता पेट के लिए अच्छा होता है इसी तरह से चोटी चीज़ा से अंगूर है गुच्छों में होता है आपके फेफरों के अंदर भी ऐसे हावा के गुच्छे होत तो यह लाख रंका है, लाख रंका हमारी बोड़ी मी क्या है? हाठ है, तो यह हाट के लिए अच्छा है, अनार इंप लाख का है, तो यह खून बढ़ाएगा जो फशी जीज़ लाल लान, लान आपको लाल बढ़ाती है, यह थोड़ी माइंड को आप दुणाई है इस तरह, म साथ पाउन घे संखनों संखनों दाए pan युपन आलाबरे संखरेस परें वरस अमरूद लेसे शर्वपन अम्रूद ले लिए estava coined आयमको पांचन शर्थी से अधर के लिए और इसके इलावा आप अनार ले लिजी बहुत काटेदार होता बहुत सक्थ होता है तो यह थोड़ा गरम भी होता है तो यह आपके बेट कम करने के लिए कामाता है आपको गर्मी देता है जिन लोगों को कफ रहता है नजला रहता है आप देखिया कोई जो गरम चीज होगी तो वो नजला कफ को दूर करेगी और कफ का मतला बेट भी होता है फैट भी होता है तो ये फैट गटाती है रंगों से आप देख के अंदाजा लगाएगे कि ये किस चीज के लिए काम आएगी ये किस बॉड़ी के पार्ट पे काम करेगी उसका आकार देखिए कि आकार देखकर कि आपको खरेशने के किस चीज में काम आएगा सेभ है तो इस हाट के काम आएगा पपीता है तो इस पेट के काम आएगा आम भी पेट के लिए अच्छा होता है इसी तरह से राजमा आब राजमा किड़नी को ताकत देती है हलाकि किड़नी की बीमारिया में नीखाता लेकिन वैसे राजमा का का किड़नी बीन जसा होता है, जो आपको कम आसे बढ़ने के लिए काम आती है, अर बहुत सारे ऐसे पड़ हैं, जो आप देखते जाएं, देखते जाएं इसको मैं डिटेल से नेक्स्ट वीडियो में लूँगा और फिर आपको मैं बताऊंगा धीरे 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 फिर आप समझेंगे खुद कि कैसे डाइट को समझना खुद और कैसे लोगों को रिकॉमेंड करना कैसे उसको आगे लोगों को समझाना ये जो हमने श्रंखला अगर शुद की है डाइटिशन बन जाने की जब घर बैठे आप कुछ न कुछ करते रहना चाहते हैं उन लोगों के लिए है बेशक बाकी लोग इसको चाहे ना सुनें इन वीडियो को मैं उन लोगों के लिए ये वीडियो बना रहा हूं जो घर बैठे ही योग टीचर बन है पर शुरू करिए बात कुछ है सीखने को जिंदगी में सीखते रहना होता है और सीखने की कोई उम्र नहीं होती तो आज की वीडियो में इतना ही नमस्कारण